हाल में दो महाँ शक्ति साली हेलिकॉप्टर हमारी सैन्य सक्ति का हिस्सा बन चुके हैं बहुत जल्द राफेल फाइटर जैड भी हमारे वायू सेना को ससक्त करेगा तीनों सेनाओं के बीच बहतर तानमेल के लिए चीफ आफ डिफेंस टांप बनाने के लिए दसकों से चर्चा चल रही थी यह फैसला भी मैंने पंदर आगस को लाल के लिए पर से गोशित किया था और उसको भी आगे बढ़ा दिया साथियों देश की सुरक्षा तैयारियों को लेकर हमारी सरकार पूरी तरह प्रतिबद्ध है अपने हर वाइदे को पूरा कर रही है लेकिन देश की रक्षा को लेकर पहले की सरकारों का कैसा रवया रहा है इसे बार बार याद किये जाने की जरूरत है भाईयों बहनों हमारी सेना ने दस साल पहले यानि दो हजार नौ में एक लाग छ्यासी हजार बुलेट प्रूप जैकेट की मांग की थी बीना बुलेट प्रूप जैकेट हमारा बीर जबान देश के दुश्मनों से लड़ रहा था दो हजार नौ से लेकर अगले पांच साल बीच समय गया लेकिन कॉंग्रेस की सरकार ने NCP के समर्थन से चल रही सरकार ने सेना की इस जरूरत पर ध्यान नहीं दिया उनके लिए बुलेट प्रूप जैकेट नहीं खरीदी जब भाजपा एंडिये की सरकार आई तो हमने बुलेट प्रूप जैकेट खरीदने की प्रक्रिया शुडू की और यह हमारा नाजिक तो भॉंसले मिलेटरी स्कूल से जाना जाता है इतना ही नहीं हमने व्यवस्ताएं बनाई ताकि यह जैकेट भारत में ही बने साथियों बीते पाँच वर्सों में हमने न सिर्फ सेना की जरुवतों को हमारे वीर जवानों की जरुवतों को पूरा किया उन्हें बुलेट प्रूप जैकेट दिलाई बल्कि अब उससे भी एक कदम आगे बढ़ गए हैं अब भारत दुनिया के उन कुछ देशों में सामिल हो गया है जो अंतर राष्ट्रे स्टैंडर की बुलेट प्रूप जैकेट बनाता है इतना ही नहीं दुनिया के सो से जादा देशों में आज भारत में बनी बुलेट प्रूप जैकेट एक्पोर्ट हो रही है निर्यात की जा रही साथ यो